हेलो गाइस हादिकिष्णा गुद मॉर्निंग यूट्यूब चैनल मैं हो आपके साथ अपकी क्यूटक्स अंगीता हो आप सब बढ़िया होंगे हम भी एकदम मेंस्ट है और गाइस आज मैंने सोचा क्यों ना मैं व्लॉग बना लो क्यूंकि बहुत टाइम हो गया तो मैंने सोचा मैं व्लॉग बना ले क्यूं तो फिलहाल कुछ खास नहीं है तो गाइस हमारा सफर होता है यहां से शुरू एंड मैं आपको बता दू हम जा रहे हैं अपनी सबसे चोटी वाली बुआ की खर क्यूंकि वहां थोड़ा फॉंक्शन था एंड हमारा कोई प्लैन नहीं था अचानक सी प्लैन बन गया तो हम जली से रेरी होगे और अभी हम अचानक तो अभी हम कुछ ऐसी लोकेशन पर पहुंचे होगे यह देख सकते हैं और यहां पर तलाब भी एचोटा ऐसा और यह पूरी हमारे तीम यहां से जाबे होगे और बाबा हमें डांट लगा रहे हैं बोलते हैं जल्दी चलो जल्दी चलो लेट हो रहा है मैं दूर तक का नजारा दिखता है चाहां मुझे ऐसा लगता है और यह गाइस हमारी टीम यहां पर रुखते हो यह शिवांदी इसके तो खूसूरत बुट्टे हैं न को ले रहो वाला किस पातो और गाइस यहां से तो बहुत जादा प्यारा लगता है दूर दूर तक देखो दूर दूर तक का खुल के दिख रहा है पूर यह देख सकते है आप गाइस अगर आप यहां आना चाहते हो तो आप आख सकते हो यहां आपको सामने ओपर दिख रही है यहां रोड तक हम आये मतलब गाड़े तक उसके बाद यहां पर आये तो यह लोकेस्टी बहुत जादा अच्छी है मतलब अभी तो मुसम खराब है यहां अपर आप देश सकता है यहां इनके थोड़े से फोटो जारा क्लिक करते हैं उसके बाद मिलते हैं किसे तब तक के लिए पाई आपे इंजॉय किया जा रहा है यह तो यहां पर सो ही गए है औ cis लोगी नियर्णारि नियर्नुमागी यह वादिया यह नजारे बुला रहे है तुम्हे वादियों वह से लिखिया वीधिया वादियों वादिया थे बेहत खूपसूरत वादिया है और गाइस अभी मुझे बहुत ही ज्यादा ठंड लगी हुई है तो मुझे समझने आ रही कि मैं क्या बताओं मुझे कुछ समझने आ रही कर दो झाल झाल तो पहले हम आपको यहां का वीव दिखाते क्यूंकि मतलब यहां पर बारिश थी बहुत जाला तो मैंने शूजी पहना है देख सकते हैं और यह श्यवानी दी यहां जाल नहीं हाई करना श्यवान दी ने कुछ मतलब हमें पता नहीं था कि मोसम खराब होगा तो श्यवान दी ने यह रड़ वाला शौल लगाया है पता नहीं किसका क्यूंकि बारिश लगी थी अभी मस्ना बारिश रुकी है और यह पूरी यात्रा के लोग है आज यात्रा के साथ में जो चोटी वाली बुवा है सबसे चोटी वाली बुवा उन्होंने यात्रा लेनी है तेंपल का नाम है टेंस्तन और वो बगवान श्री गनेश जी का मतलब बहुती मान्यता रखे लोग जाते है मान्यते बहुत सारी होती है तो वह फूरी भी होती है तो तब ही जाते है मतलब ऐसा है मैं गई हूँ वहां पर एक बार गई हूँ मैं बहुत ज्यादा चोड़ी थी तो मुझे उरना ज्यादा पता नहीं है मैं को यादनी है कि वो बद्रवा साइड पढ़ता है या फिर डोडा साइड पढ़ता है कुछ ऐसे ही है तो फिलाल अभी हम घर से निकल गया है सुबा से इतनी ज्यादा बारिश हो रही थी रात को भी बारिश थी रात को बते हमें लाइटी नहीं थी और मेरे फोन में 18% बैटरी है तो मैं जादा व्लोग वगारा भी नहीं बना पाऊंगी शायद से महते दूख हो रहा है मैं हर एक मुमन को किलिक करना चाहती थी बट मेरे किसमत फूर्टी किसमें चलो देखते हैं चार्जिंग कोई बंदोबस्त कर लेंगे हम आवे थोड़ी है हम ऐसे बंदोड़ी है तो चली वह सारी चलेगे आगे और हम सबसे बिच्छे पिच्छे मैं और शिवान दी इस बहुत थे मिंगे और गाइस यह यहां के नजा बारिश रखी तो अब दूप निकले और यह पहारी तो अब यहां दो देखिया आप हालत क्या हो रखिया है पिकोज रात में बारिश हो रखी थी बहुती जादा उसका ही नतीजा था यह अब यहां पे गाडियों से सारे लोग उतर गए थे एंड हमें थोड़ा सा चलना है पैदल बंदिर तक रोड से लगपक तो मिनिट लगेंगे आप हैं यहां पहुती हैं अब बहुत हैं प्यारे प्यारे से पेड़ हैं यहां पर बहुत सारे अब अब इस अब मंदी के बास पहुचे कि आप जादा होंगे तो यह तरह शूल चड़ाने के लिए अब मामू मामू हाई के था मामू शीले के था मामू जनन Bent के पादा पूंप हरने वा जया है खबसाएंगा है कर दो अजसार सकता है तो तो गाइस फाइनली हम अंदी के पास पोहन चुका है यह मंदिर आप सामने देख सकते हैं और यह कुछ यहां की लोकेशन हम उस वाले रास्ते चाहे हैं एक रास्ता यहां अपर से भी आता हैं पर यह को नहीं बहुए कहा वमद। कहां से आता है..और यह हमारी पूरी यहां से लिख के अंदे तक तक.. यहां पर दिखा हुआ है . यह से अखरा हुआ है जैंड कुनेश और यह है फाइनली वो मंदिर जहां पर हर दिन कोई नही यातरा आती है जही बढ़िव कोईश तूसर आती है अब यहां पे सारे लोग दश्ण करने जा रहे थे एंज हमसे पहले याम पे एक और यात्रा आई हुई थी यहां हर दिन कोई न कोई यात्रा आती रहती है और बहुत ही दूर दूर से आते हैं जो भी मतलब श्रधालूत है श्री राधे ग्रिश्ण वो बीचे जैस श्री राम थे यहां पे मादा लक्ष्मी यहां पे मादराणी और गनेश बगवानजी से रवाली मादा गनेश बगवानजी घरिश्ण वो थे उसको एंजल कर दो एंजल को को जो नहीं है बास्ते बास्त घ्लोय काईशू, काईशू, इके, इके जोगू, क्या है ये? ओई बाबा, दो मुझे, मुझे दो, दो मुझे, काईशू, मुझे दो, मुझे दो आंजल, दो इसको काईशू, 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 आप शेट देख रहे हैं यहां पर खाना बनता है जो भी खाना बनाना हो और जो यह सामने है यहां पर सामान बनाने के लिए साइट पर पानी भी अवेलेबल है जानाो झाहिएूएं का लेको भी ताना है यहां यहांगा भीमिपरव एंप बनान यहां शेको यहां भीमिपर अपर उस कि मल групп करेंग यह स्केज प्री तुम सामना बन्मा बनाने कर दो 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 अब यहां बे सारे ठक गए थे बहुत ही जादा नाच नाच के तो सारे विश्राम कर रहे थे और उस्थ लोग जो थे मतलब खाना बना रहे थे इतर शेट के पास में अब यह थे चम्हेशर लोग खाना कि रहे स्वेश्राम कंतर जो खाला हो फ्कट लिए जो के तकες को नाच में। सारे बैठके सारे बैठके कुछाई कर दो अब है अब है वापिस जा रहे हैं घर अधी लोग आगे निकल चुके हैं और आदे हम अभी जा रहे है मतलब कुछ पीछे हैं कुछ चले गया है मतलब अब लेट हो रहा है तो अब कुछ आगे कुछ पीछे हैंग झाल झाल झाल